अस्सलामुअलैकुम। हम बनाने वाले हैं आज Japanese chicken skewers, जो कि बहुत ही कम मसालों में और बहुत ही इजी बनकर रेडी होते हैं। बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स है इसके। तो मैंने 250 ग्राम्स बोनलेस चिकन लिया है, उसको थोड़े बड़े बड़े पीसेस में कट किया है। तो सबसे पहले हम चिकन को मैरिनेट कर लेते हैं। One teaspoon black pepper, half teaspoon sugar, half teaspoon salt डालेंगे। अगर आपके पास ब्राउन शुगर है तो आप वो भी डाल सकते हैं। और सॉल्ट हम पहले कम ही डालेंगे क्योंकि हमारे सॉसेस में भी सॉल्ट है। वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। आप चाहें तो अदरक लहसुन चॉप किए हुए भी डाल सकते हैं, बट चॉप किए हुए अदरक लहसुन उस पर अच्छे से कोट नहीं होंगे, इसलिए मैंने पेस्ट का यूज़ किया है। One teaspoon red chilli sauce डालेंगे। वन टीस्पून सोया सॉस डालेंगे। मेरा डार्क वाला सोया सॉस है इसलिए मैंने वन टीस्पून डाला है। अगर आपका लाइट है तो आप टू टीस्पून डाल दें और हाफ़ टी स्पून इसमें विनेगर डालेंगे। सारे मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे हम। और हम इसके साथ एक सॉस भी रेडी करने वाले हैं जिसके लिए हमें अलग से कोई चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। इसी के मसालों में हम सॉस को रेडी करेंगे। तो ये देखिए मैंने स्क्यूअर्स ले लिए हैं, स्टिक ले लिए हैं। इस तरह से स्टिक में चिकन को लगाते जाएंगे। अगर आपके पास स्टिक्स नहीं है तो आप ऐसे ही एक एक पीसेस को रख के फ्राई कर ले। हम इसको ग्रिल पैन में ग्रिल करने वाले हैं। अगर आपके पास ग्रिल पैन नहीं है तो आप फ्राई पैन या फिर तवे में भी इसको फ्राई कर सकते हैं। तो इस तरह से सारे चिकन को हम स्टिक्स पर लगाते जाएंगे और इसका टेस्ट बिल्कुल चाइनीज़ जैसा होगा, थोड़ा टैंगी सा, थोड़ा स्वीट सा, क्योंकि हमने इसमें शुगर का भी यूज़ किया है और हल्का सा सॉल्टेड, बहुत ही अच्छा और यूनिक फ्लेवर है इसका। तो आप इसे ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा। तो ये देखिए सारे चिकन को मैंने स्टिक पर लगा दिया है। अब हम इसको ग्रिल कर लेते हैं। ऑयल डाला है मैंने ग्रिल पैन में। ऑयल के गर्म हो जाने के बाद हम एक एक चिकन स्कीवर्स को रख देंगे इसके ऊपर। स्टार्टिंग में ये थोड़ा उड़ेंगे क्योंकि इसमें हमने सॉसेस का यूज़ किया है। सॉस गीले होते हैं जिसकी वजह से तेल ज़्यादा उड़ता है, तो इसलिए केयरफुली आप डालिएगा इसमें चिकन को। पैन को थोड़ा टर्न करते रहिए ताकि ऑयल हर तरफ जाए और चिकन अच्छे से फ्राई हो जाए। तो लो फ्लेम पर हम इसको छः मिनट के लिए एक साइड पर पकने देंगे।
तो ये देखिए छः मिनट हो चुके हैं, बहुत ही अच्छा माशाल्लाह कलर आया है चिकन का और ग्रिल के मार्क्स भी बहुत अच्छे आए हैं। तो इनको हम पलटी कर देते हैं इसकी साइड को और दूसरी साइड पर भी हम इसको छः मिनट के लिए पकाएंगे। और बहुत ही मज़ेदार खुशबू आ रही है, बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि चाइनीज़ रेस्टोरेंट के बाहर खड़े हैं, उसी तरह की खुशबू आ रही है। तो ये देखिए इस तरीके से हर साइड पर पलटी करते हुए इसको हम सेक लेंगे। तो ये हमारी Chicken Skewers बनकर रेडी है। हर साइड से मैंने टर्न करते हुए इसको पका लिया है। तो इसको हम डिश में निकाल लेते हैं। सबसे पहले आप इसको एक प्लेट में निकाल लें, उसके बाद जो डिश में आप सर्व करने वाले हैं उस डिश में निकालें, वरना ऑयल ऑयल हो जाता है ज़्यादा, इसलिए। अब जो इसमें ऑयल बच गया है और जो ये मसाला लगा हुआ है पैन में, इसी में हम, हम हमारी सॉस को रेडी करेंगे। तो ये जो हमारा मैरिनेशन का मसाला बच गया था, इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे, हाफ ग्लास से थोड़ा कम पानी डालेंगे और इसको हम पैन में डाल देंगे। ये सॉस के साथ बहुत ही अच्छी लगती है ये चिकन। तो ये देखिए चिकन के छोटे-छोटे पीसेस भी आ गए हैं इसमें और टेस्ट भी आ गया है चिकन का, तो बहुत ही अच्छा लगेगा। तो इसको थिक करने के लिए वन टीस्पून कॉर्नफ्लावर को पानी में घोल कर डाल दे, इससे सॉस हमारी थोड़ी थिक हो जाएगी। तो ये देखिए सॉस थिक हो चुकी है, इसमें हम स्प्रिंग अनियन डाल देंगे। तो बस इसी तरह की थिकनेस चाहिए क्योंकि ये ठंडा होने के बाद और ज़्यादा थिक हो जाएगा। अब हम इसमें वन टीस्पून डाल देंगे टोमेटो केचप, इससे टेस्ट इसका थोड़ा बढ़ जाएगा। तो ये देखिए हमारी Japanese chicken skewers बनकर बिल्कुल रेडी है और हमारा सॉस भी बनकर रेडी है। स्प्रिंग अनियन से थोड़ी गार्निशिंग कर लेंगे। तो अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बेल आइकन को दबाने से मेरी आने वाली हर नई रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको फ्री में देखने मिलेगी। तो फिर मैं मिलती रहूँगी आपसे इसी तरह से नई नई रेसिपीज़ के साथ। अल्लाह हाफिज़।